हाइँ फ्रेंड्स धाकुल्य लक्ट्रिकल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में आपको मैगनेट के बारें बताँगा और मेंगनेट से लिएटेड टर्म्स øंद कंडिशन के बारे में पटाऊं का कि मैडियट वाल जो re निब हमारे मोटर जेनेरेटर है उनके लिए मेरे का कंसेफ्ट क्लियर होना बहुत ही जडिया है मेंगनेट जितने क्लिया स्रुटी संप्र है और 하지 लेंद लो था तद इस तरह से बहुत say laws भाने मेंगरेटि Deutschland होती है दिस मंधोर होती हैesta अंतलब उनमेनहें बहुत होती होती हैं क्योंकि उन्हें व्형 सीजस और मैंगरेट बनता है कि तो आज कहते हैं तो मेंगनेट किते हैं दो प्रकार के एक होता है प्राकृतिक चुम्बक एक होता है क्रित्रिक क्रित्रिम चुम्बक प्राकृतिक चुम्बक जो होते हैं तो स्थाई चुम्बक होते हैं जैसे कि आपने देखियोंगे एक मेगनेटिक नीडल होती है या फिर यू आकार के होते हैं इस तरह से या फिर इस तरह से होते हैं होरस श्यू टाइप के इस तरह से ऐसे और आपने देखोगा इस तरह से भी होते हैं वह स्थाई चुम्बक हो वो मेगनेट बन जाता है जब तक आप उसमें करंट देंगे तब तक वो मेगनेट रहेगा और करंट कहताने के बाद उसके मेगनेटिजम खत्म हो जाएगा तो वह था आस्था चुम्बक इसको इलेक्ट्रो मेगनेट भी कहते हैं अगर किसी लोहे की कील के उपर वायर लपेट कर उसमें करंट गुजरा जाये तो उसको इलेक्ट्रो मेगनेट कहते हैं उससे चुम्बक जो बनता है उसको इलेक्ट्रो मेगनेट कहते हैं इलेक्ट्रो मेगनेट के लाहाब भी होते ह अब बात करते हैं Magnetic Terms की, Magnetic Terms पहला है Magnetic Pole, चुमबक का बहे किनारा जहां सबसे अधिक शक्ति होती है, तथा या फिर जहां चुमबक के रिखाएं, जहां से वहर या अंदर जाती है, जैसे कि यहां पर मैं एक मैगनेट बनानेता हूँ, इस तरह से, यह North South, यह होते है, Magnetic Pole तो दूसरा है, Magnetic Aks, Magnetic Aks क्या होता है, यह वेकालपनिक रिखा होती है, जो चुमबक के दोनों पोलों को मिलाती है, यानि कि ऐसे एकालपनिक रिखा होती है, जो चुमबक के दोनों पोलों को आपस में मिलाती है, उसको करते है, Magnetic Aks कि अग्ला है मैगनेटिक बड रिखाएं मेगनेटिक वहन होती है जो चूंबक के ज चूंबक के अंदर साथ उसे नौत फॉल क्यों अवाद जाता है यह कि poop इस तरह से ऐसे ये होती है magnetic बल रिखाए जिसको बोलेगे magnetic line of force तो इसकी ह्काही क्या होती है bewर magnetic line of force की ह्काही होती है bewर एक bewर कितना होता है वन वैवर इस इकाल टूट टैन की पवर एट मैक्स वैल अगर है मेगनेटिक फ्लक्स मेगनेटिक फ्लक्स क्या होता है चुम्बक से निकलने वाली कुल चुम्ब की अरेखाओं को फ्लक्स कहते हैं जो ये चुम्बक से नौट टू सौथ मेगनेटिक लाइन निकल रही है इनको ही इनकी कुल मातरा को ही फ्लक्स कहते है इसका जो चीन ने वो क्या है फाई है इस तरह से इसको कहते है फाई और इसकी जो इकाई है वो है बैवर अगला है मेगनेटिक खेतर यानिकी मेगनेटिक फेल्ड मेगनेटिक फेल्ड क्या होती है जहां तक चुम्बक के मतलब चुम्बक के परभाव को या फिर चुम्बक के रिखाओं के परभाव को महसूस किया जा सके उसको कहते हैं मेगनेटिक फेल्ड जैसे कि मापन लीजी यह चुंबक है मापनलीजी यह चुंबक है हमारा और यह हमारा कोई जैसे कि इस मैगनेट का एरिया इतना ऐ जैसे कि menage लेक फर्स के इस की कै इसका मैगनेटिक फिल्ड कहां यह इसका मैडेटिक हो इल मोटी फोर्स यानि की इसको कहते हैं कि i amwatch से यह से ऐलेक्ट्रिकल में होता है in chauffeur is नहीं इम्फ यह होता है electro motive force यह होता है magneto motive force जैसे कि nuclear electrical में EMS होता है WAbol जो कि विजुत को प्रवाहित करने में साहता करता है तो वहने मेगनेट में होता है मतलब dale चूम के सर्कृट में मतलब चूम की छीते मैं प्रइब ल्ग जो कि चूम के रिखाओं को चलाता है इसшь की क्या है ampe reader इसकी का यह 앞에 be tern तथा चीन क्या है इसका म f via 4.5 में 5 अगला है reluctance reluctance कि होते है relevant kaldा है चुम्प किन सर्किट में magnetic flux के रास्ते में आने वाली बादा को reluctance कहते हैं इसका चिन है S या फिर REL reluctance तथा इसकी जो E काई है वो है MPR turn per Vavar AT per WB इस तरह से इसको लिख सकते हैं जिस प्रकार electrical circuit में resistance होता है उसी प्रकार जो magnetic circuit में reluctance होता है resistance होता है current के राश्ते में बादा और जो reluctance होता है extingusi के रास्ते में बादा यह electrical MAGNец 씨 का समण मैं आपको नेक्स वीडिय 열 में बताओंगा कि electrical में क्रंट को सफ़िए मैंक फिल्ट में क्रंट क्या होता है और मेगनेटिक फेड़ में राजिस्टम्स की होता है और इस तरह से अप्ट यूज हो चुम्ड के हैं वरिक हैं जो अपने निश्चित मार्क पैक्षा किसी दूसरे मार्क से जाए जैसे की यहां पर ऐक मैğनेट बिना जेता हुं और यहां मैगनेट तो इनकी वरिके हैं इसको south pole मारेंगे इसको north pole मारेंगे और इसको south इसको north तो जो ये वाली रेखा है ये तो usable lines है जो की use में आ रही है लेकिन जो इसमें इस तरह से जो lines होती है जो इस एरिये से बाहर जा रही है जो की यहां पे use के लिए नहीं आ रही है उनको कहते हैं वो जो होरा है वो सो होता है magnetic leakage इसमें इस तरह से कुछ lines होंगी तो यह वाली जो lines है वो तो यूज हो रही है लेकिन यह जो लाइन है यह बेश्टेज हो रही है तो यह होगा magnetic leakage नो सुन केज़ चुंबक से निकलने वाले उपयोगी flux ये क्या हुआ है जो हमारे kul flux क्या हुआ kul flux होता है जो इतना भी चुम्बक से फ्लक्स निकल रहा है ये देखिये sketchy line of force है यह है kul flux usable flux जो सिर्फ use हो रहाे है ये usable flux को फ्लक्स बटे Mahar उपयोगी तो वह मैं अगला है maeg unlimited किसी चुमब के अपेदाथ के चुमब के 靈ण की रखने की शक्ति को कहते हैं अगला है Magnetic Saturation यहों किसी पदार्त की वह सीमा है जिसके वाद पदार्त में चुम्बक तब और लेने की ख्यमता खत्म हो जाती है उसे Magnetic Saturation कहते है जैसे कि अगर जब हम Electromagnet बना रहे हैं उसमें एक पॉइंट ऐसा आता है जब हम उसमें और जादा अगर प्रंट भी देंगे तब भी हमारा चुम्बक जो है और शक्तिशाली नहीं बन सकता जैसे जैसे जो Electromagnet में क्या होता है कि जैसे जैसे हम उसमें क्रंट बढ़ाते जाते हैं तो उसकी जो Magnet होता है और भी स्ट्रॉंग होता जाता है लेकिन जब Magnetic Saturation हो जाता है यानि कि उस पॉइंट पर पहु और नहीं बढ़ सकते उसको कहते है उस पॉइंट को कहेंगे Magnetic Saturation Saturated Point Magnetic Saturation इसको कहते है तो अगला जो हमारा टर्म्स है वो है Residual Magnetism Residual Magnetism क्या होता है जब हम किसी एलेक्ड Experience Magnet को बते है माली जी हमारी लोहे की कील है और इसमें हम वायरील पेटते हैं और क्रंट देते हैं तो क्या बचता है我 माला ला क्टा लेका कोहता है तो मैगनेट के गुण जो है समापत हो जाते हैं लेकिन जो मैगनेट के गुण होते हैं वो पूरी तरह से समापत नहीं होते हैं उसमें फिर भी थोड़े बहुत मैगनेट के गुण बचते हैं जिसको कहते हैं तो यह ठी मेरी आजकी वीडियो जिसमें मैं आपको मैंने आपको मैंने कि वारे क्बार मताया है अच्छा करता हूं कि आपको यह गें कि विडियो लगी वीडियो को धरूर करेगा ठैंक्स पॉस्चिन घ्यू